नमस्ते दोस्तों, DBKIVIBES में आपका स्वागत है। अब हम बनाने जा रहे हैं आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी, जो कि बिना प्याज के बनेगी। नवरात्रि चल रही है, हम प्याज बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। ये हम खड़े मसाले यहाँ पे रख लिए पहले से। अब हम धनिया को कूट रहे हैं और धनिया को इस गरम तेल में डाल रहे हैं। फ्लेम लो कर लीजिएगा ताकि ये खड़े मसाले जले ना। अब हम इसमें ऐड करें क्यूमिन सीड। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कैरम सीड। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर और हरी मिर्च। आप देख लीजिएगा ध्यान से, प्याज बिल्कुल भी नहीं डालना है इसमें, बिना प्याज के बन रही है ये, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और टेस्ट भी इससे बहुत इन्हेंस होगा। अब हम इसमें कट वेजिटेबल्स डाल रहे हैं। ये आलू और शिमला मिर्च हम इसमें ऐड कर रहे हैं। नमक मिर्च हम इसमें बाद में डालेंगे, यही तो इसका एक स्वाद है जो इसका बाद में निखर कर आएगा कि ये नमक मिर्च हम बाद में डालेंगे, इससे ये सब्ज़ी और ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब हम इसको एक मिनट के लिए हिलाएँगे ताकि इसका पानी सारा सूख जाए। फिर हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। अब हम इसमें मसाले ऐड करने जा रहे हैं। ये मसाले हमने पहले से यहाँ पे रखे हुए हैं। नमक मिर्च हल्दी को मैंने कटोरी में पहले से ऐड करके रखा हुआ है। ये इकट्ठा ही हम इसमें डाल रहे हैं। नमक मिर्च और हल्दी, कोई भी फालतू मसाले इसमें हम नहीं डालेंगे, गरम मसाले वगैरह जो कि हमारे हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। इसमें अब हम डाल रहे हैं ये कस्तूरी मेथी और अब हम आगे डालेंगे ग्रेटेड जिंजर। अब हम इसको हिलाएँगे। हिलाने के बाद हम इसको कवर करके रख देंगे दस मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से पक जाए। अब दस मिनट हो चुके हैं। ये देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। देखने में भी कितनी अच्छी लग रही है और कितनी खुशबूदार भी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आमचूर पाउडर और ये मेरा चिली फ्लेक्स थोड़ा सा डालना था, वो गिर चुका है नीचे। कोई बात नहीं, अब हम और ले लेंगे। ये हमने आमचूर डाला है और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे ताकि बच्चों को भी मिर्च ज़्यादा ना लगे। आमचूर पाउडर डालने के बाद आप इसे अच्छे से हिलाएँगे ताकि ये मसाले इसमें ऐड हो जाएँ। बाहर का हमने कोई भी ज़्यादा गर्म तेज़ मसाला इसमें नहीं डाला है ताकि ये सब्ज़ी हमें अच्छे से डाइजेस्ट हो पाए। इसमें जो हमने अजवाइन डाली है, जीरा डाला है, वो हमारे पेट के लिए बहुत अच्छा होता है और हमारे पेट को बिल्कुल सॉफ्ट रखता है। आगे देखिए हम प्लेटिंग करने जा रहे हैं। ये देखिए प्लेटिंग में हम क्या कर रहे हैं, ये आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी है, ये कर्ड है और साथ में ये थोड़ा सा गुड़ है और ये पुदीने की चटनी और रात की बची हुई थोड़ी सी आलू और गाजर की सब्ज़ी थी, वो भी हम इसमें ऐड कर रहे हैं। घर का खाना खाना हमारे पेट के लिए, हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, इसलिए हम ये प्लेट तैयार कर रहे हैं। ये देखिए बहुत ही हेल्दी प्लेटिंग तैयार हो चुकी है। आप भी ऐसा खाना बनाइए और खाइए। जब तक ये प्लेटिंग तैयार हो रही है तब तक आप ये वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कीजिए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। शुक्रिया।